Hello traders, welcome to Trendline stocks. देखिए, बहुत ही अलग ट्रेंड अब होने जा रहा है स्टॉक मार्केट का। IT और फार्मा जो दो सेक्टर्स थे जिन्होंने सबसे ज्यादा पैसा कमा के दिया आपको बीते दिनों में, अब वहां से शायद पैसा निकलता हुआ दिखाई दे और दूसरे कुछ सेक्टर्स के अंदर आपको काफी तेजी दिखाई दे सकती है। मैं बात करने जा रहा हूं मेटल सेक्टर की बेसिकली इस वीडियो में, जो अब आने वाले टाइम में एक ब्राइटनिंग स्टार की तरह आपको दिखाई दे सकता है, क्योंकि देखिए जो यूएस में इलेक्शंस हैं अब उसका भी इंपैक्ट आएगा मार्केट के ऊपर। और इंपॉर्टेंट क्या है देखिए समझना, जो चाइना मटेरियल डंप किया करता था इंडिया में अलग-अलग रूट्स के थ्रू, वो सभी चीजों पे अब बैन लगता जा रहा है। ऑलमोस्ट 50% हमने तैयारी कर ली है कि चाइना के मेटल को इंडिया में नहीं लाने दिया जाएगा, जिसकी वजह से तमाम मेटल सेक्टर के शेयरों के अंदर आपको बहुत तेजी दिखाई दे सकती है आने वाले टाइम में। अगर मैं बात करूं पर्टिकुलर MIDHANI की, यानी कि मिश्र धातु निगम लिमिटेड, जो कि एक सरकारी कंपनी है एंड स्पेशलिटी मटेरियल्स के अंदर काम करती है, स्पेशल मेटल्स बनाती है हमारी डिफेंस सर्विसेज के लिए। तो देखिए वहां पर एक बहुत जबरदस्त ब्रेकआउट मुझे दिखाई दे रहा है, जो अभी हुआ नहीं है, जस्ट उसका एक नेकलाइन पे वो टच हो चुका है। अगर वो क्रॉस कर जाती है, देखिए प्राइस एक्शन वो क्रॉस कर जाता है, तो डेफिनेटली वहां से आपको बड़ी तेजी दिखाई दे सकती है। आपको देखिए वो सारी चीजें चार्ट के ऊपर समझाऊंगा, लेवल्स भी समझाने की कोशिश करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूं मिश्र धातु निगम को लेके कुछ लोग बहुत ही ज्यादा इंपेशंस हो रहे हैं। मेरे पास काफी सारे सवाल आ रहे हैं कमेंट बॉक्स में पुरानी मिश्र धातु की वीडियो के ऊपर, जहां पे देखिए सवाल जो आ रहे हैं वो इस टाइप के हैं कि ये तो 180 रुपए पर आ गया सर, ये 236 का इसने अभी रिसेंट हाई लगाया था, तो अब इस स्टॉक का क्या होगा, क्या हमें निकल जाना चाहिए, क्या हमें बने रहना चाहिए। मैं आपको एक चीज बता देता हूं, कोई भी स्टॉक अगर आप ट्रेडिंग के लिए, ट्रेडिंग के पर्सपेक्टिव से ले रहे हैं, यानी कि शॉर्ट टर्म के लिए ले रहे हैं, तो हमेशा उसमें स्टॉप लॉस लगा के रखिए, क्योंकि देखिए आपका जो गोल है ट्रेडिंग के अंदर वो है शॉर्ट टर्म के लिए, और क्योंकि हम लोग उसके अंदर स्टॉप लॉस नहीं लगाते हैं और स्टॉक को नीचे जाने देते हैं, तो वो ऑटोमेटिकली लॉन्ग टर्म में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये प्रैक्टिस हमें छोड़नी पड़ेगी। स्टॉप लॉस हमें हमेशा लगाना चाहिए अगर हमारा पर्सपेक्टिव है हफ्ते का, दो हफ्ते का या फिर 15 दिन का, यानी कि शॉर्ट टर्म का। लेकिन अगर आप MIDHANI जैसे स्टॉक की बात करें और आप लॉन्ग टर्म के लिए उसको देख रहे हैं, तो फिर आपको सवाल करना ही नहीं चाहिए, क्योंकि देखिए MIDHANI जैसा स्टॉक जो फंडामेंटली इतना स्ट्रांग है, 74% सरकार की हिस्सेदारी है, zero debt, no corporate governance का इशू, उसके बाद में जो तमाम देखिए डेवलपमेंट्स हुए हैं पिछले 6 महीनों के अंदर, वो सभी कुछ मेटल सेक्टर के फेवर में है। तो इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए मुझे नहीं लगता कि कोई भी डाउट MIDHANI के ऊपर होना चाहिए। रही बात फ्लक्चुएशंस की, तो देखिए स्टॉक मार्केट नाम ही फ्लक्चुएशंस का है, यहां कभी भी आपको सीधी डायरेक्शन में कोई चीज नहीं मिलेगी। अगर किसी स्टॉक में राइज आया है तो वो गिरेगा भी जरूर, तो आपको बने रहना है, अपनी पोजीशंस को होल्ड करके रखना है और जो टारगेट आपने लॉन्ग टर्म का दिया है, साल, दो साल, तीन साल या पांच साल, उसके ऊपर स्टिक रहना है और आपके प्रॉफिट्स ऑटोमेटिकली बनते चले जाएंगे। तो देखिए इस टाइप की स्ट्रेटेजी एंड मेंटालिटी हमें डेवलप करनी चाहिए, ट्रेडिंग के लिए अलग एंड इन्वेस्टिंग के लिए अलग। अब मैं यहां पर देखिए इस वीडियो में आपको सिर्फ बताने जा रहा हूं बेसिकली MIDHANI का एक ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव। देखिए ये है MIDHANI का इंट्राडे चार्ट्स, जहां पर आप देखेंगे कि इसने अभी अपना हाई लगाया था रिसेंट में टू थर्टी सिक्स रुपीस का, और ये बात है 26 अगस्त 2020 की। उसके बाद लगातार इस स्टॉक के अंदर गिरावट देखने को मिली है और ये स्टॉक बिल्कुल नीचे की तरफ आ गया और इसने अभी जो रिसेंट लो लगाए हैं वो है 173 रुपीस के। इनफैक्ट ये 173, 172 के जो लो हैं देखिए ये इसने दो बार टच करे हैं, यानी कि यहां पर एग्जैक्टली एक डब्ल्यू की फॉर्मेशन इसने बनाई है जिसको हम लोग कहते हैं DOUBLE BOTTOM PATTERN। और अगर किसी भी डाउनफॉल में ये DOUBLE BOTTOM PATTERN अकर होता है, मिल जाता है, तो वहां से ट्रेंड रिवर्सल माना जा सकता है, यानी कि आप कह सकते हैं कि एक नए ट्रेंड की शुरुआत हो सकती है। क्योंकि देखिए इसने एक ही लो को यानी कि 173, 172 के लो को दो बार टच किया और वहां से बाउंस बैक हुआ है और यहां पर हम लोग कह सकते हैं कि अब शायद इस स्टॉक के अंदर तेजी आ सकती है। तो ये बिल्कुल राइट टाइम होगा अगर आप इस डब्ल्यू पैटर्न के ऊपर विश्वास करके इसके अंदर पोजीशंस बनाना चाहते हैं तो। लेकिन कुछ कंडीशंस होते हैं वो हमें जरूर चेक करनी चाहिए। सबसे पहले तो बात करते हैं नेक लाइन की, जो कि है ये। देखिए नेक लाइन ब्रेक होना बहुत जरूरी होता है। अगर ये नेकलाइन ब्रेक हो जाती है तो इस पॉइंट के ऊपर, नेकलाइन के ऊपर हमें बाय पोजीशंस बनानी है और नेकलाइन अभी 184 रुपीस के ऊपर है, यानी कि इसको थोड़ा सा और प्रिसाइजली मैं बोलूं तो 185 के ऊपर अगर ये स्टॉक निकलता है तो आप इसके अंदर बाय की पोजीशंस बनाएं और बहुत बड़े लेवल्स आपको इसमें आते हुए दिखाई दे सकते हैं। और ये देखिए कब हो सकता है, मुझे ऐसा लगता है क्योंकि अभी कल, अ, इलेक्शंस के यहाँ पर एग्जिट पोल आने चालू हो जाएंगे यूएस इलेक्शंस के, तो उसका एक इंपैक्ट रह सकता है नीचे भी और ऊपर की तरफ भी। तो अभी ये कहना बहुत मुश्किल है कि मार्केट किस तरफ जाएगा, लेकिन जो पैटर्न फॉर्मेशन यहां पर हुई है, अगर ये स्टॉक आने वाले 2 से 3 दिन में 185 के लेवल्स को ब्रेक करके ऊपर की तरफ चलता है तो डेफिनेटली इसके अंदर आप फ्रेश पोजीशंस बना सकते हैं और आपके लिए जो अगले टारगेट्स होंगे वो हो सकते हैं देखिए दो सौ रुपए के। दो सौ रुपए का पहला टारगेट लेके इस तरह से स्ट्रैटेजी आप इसके अंदर बना सकते हैं। दूसरी मैं आपको बात बता रहा हूं, देखिए कंफर्मेशन आपको जरूर हमेशा लेनी चाहिए। यहां पर मैं आरएसआई और एमएसीडी के आपको चार्ट्स ग्राफ्स यहां पर दिखा रहा हूं इसी इंट्राडे चार्ट्स के ऊपर। आरएसआई की जो पोजीशन है अभी देखिए ये है 43 पॉइंट्स के ऊपर और इसने एकदम से नीचे की तरफ प्रोजेक्शन किया है क्योंकि आज के दिन ही इसके अंदर थोड़ी सी गिरावट हमें देखने को मिली है, लगभग 0.61% की गिरावट मिश्र धातु निगम लिमिटेड ने आज दिखाई है। उसके बाद देखिए यहाँ पर मैं आपको और एक चीज बताता हूँ, एमएसीडी की अगर मैं बात करूं तो एमएसीडी अभी भी एक बुलिश क्रॉसओवर यहाँ पर बनाता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि अभी भी यहाँ से एक ट्रेंड पता चल रहा है कि ये स्टॉक ऊपर की तरफ जा सकता है, क्योंकि सिग्नल लाइन अभी भी नीचे से क्रॉस कर रही है एमएसीडी की लाइन को। तो ये दो सिग्नल्स हमें इंडिकेट कर रहे हैं, लेकिन बहुत अच्छा इंडिकेशन देखिए आपको आता हुआ दिखाई देगा कहां पर, वीकली चार्ट्स के ऊपर। तो मैं यहां पर आपको इसके वीकली चार्ट दिखाना चाहूंगा जहां से काफी अच्छी चीजें और समझ में आ सकती हैं आपको। तो मिश्र धातु निगम लिमिटेड का देखिए ये वीकली चार्ट है और इसके अंदर हम लोग फिर से इंडिकेशन अगर देखते हैं तो आरएसआई का, तो इसमें देखिए आपको क्लियर कट यहाँ पर चीजें पता चलेंगी कि अब आरएसआई जो है ऊपर की ट्रेजेक्टरी में जाता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि पॉजिटिव डाइवर्जेंस यहाँ पर आपको बनता हुआ दिखाई दे जाएगा आरएसआई के बेसिस पर। 44 पॉइंट्स के ऊपर फ्लोट हो रहा है अभी आरएसआई, और देखिए अगर ये 50 पॉइंट्स के ऊपर आ जाता है आने वाले दो से तीन ट्रेडिंग सेशन के अंदर, तो डेफिनेटली यहां पर एक तेजी देखी जा सकती है MIDHANI के अंदर, जो कि एक काफी अच्छे पॉजिटिव संकेत हो सकते हैं। इस बात को देखिए मैं इस तरीके से भी कह सकता हूं MIDHANI के अंदर कि 2 दिसंबर को इनके आने हैं रिजल्ट्स, अभी लगभग एक महीना है। और देखिए कभी-कभी क्या होता है कि रिजल्ट्स के फ्लो में जो एग्जिस्टिंग रेजिस्टेंस होते हैं वो पार हो जाते हैं। अभी तक हमने ऐसा ही कुछ हिस्ट्री देखी है पिछले काफी सारे स्टॉक्स में जिनके रिजल्ट्स आए हैं। तो यहां पर भी देखिए कंपनी के अंदर कोई भी बुराई नहीं है जो इनके पास में ऑर्डर्स हैं, और अब तो इनफैक्ट बहुत ज्यादा ऑर्डर्स हैं। ये सारी बातें मैं पिछले वीडियोज में कवर कर चुका हूं, तो यहां पर वो रिपीट नहीं करूंगा। लेकिन मैं आपको बता देता हूं मिश्र धातु के पास में किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है अनटिल एंड अनलेस सरकार उसके अंदर कोई ओएफएस नहीं लाती, सरकार उसके अंदर कोई स्टेक सेल की कोई घोषणा नहीं कर दे, तब तक तो बिल्कुल स्मूथली चलेगी। अगर सरकार की तरफ से कोई घोषणा हो जाती है किसी भी बड़े बदलाव की MIDHANI के अंदर, तब देखिए उसके हिसाब से स्टॉक को रिव्यू किया जाएगा। तो तब तक के लिए तो मैं ये समझता हूं बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है। और अगर आप इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स देखेंगे तो बहुत ही शानदार तरीके से यहां पर आपको ये कंपनी परफॉर्म करती हुई दिखाई देगी। देखिए जून दो हज़ार उन्नीस की अगर मैं बात करूं तो 130 करोड़ का इनका नेट सेल्स थी और लगातार ये सेल्स बढ़ती रही है। मार्च में हल्की सी पिछले क्वार्टर से इसके हल्की सी तीन करोड़ की यहां पर आपको गिरावट दिखाई देगी, लेकिन देखिए 200 करोड़ के टर्नओवर पर 200 करोड़ की नेट सेल पर 3 करोड़ रुपए कोई बहुत ज्यादा मायने नहीं रखता। इसलिए मैं ये समझता हूं कि जून से लेके मैं आपको यहां पांच क्वार्टर दिखा रहा हूं तो उनमें से चार क्वार्टर लगातार तेजी इस स्टॉक ने बनाए रखी है। और जून 2020 की अगर हम पर्टिकुलर बात करें तो आपको पता होगा कि देखिए कोविड के चलते बहुत ज्यादा हैम्पर हुई थी मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज, और ये उसी का असर है कि यहां पर आपको एक से तेरह करोड़ ही आते हुए दिखाई दे रहे हैं इनकी बैलेंस शीट पर जून क्वार्टर के रिजल्ट्स के अंदर। अगर कोविड के चलते लॉकडाउन्स नहीं होते, कोविड के चलते मैन्युफैक्चरिंग बंद नहीं होती, तो ये 110% 203 करोड़ से ऊपर की फिगर आपको यहां पर आती हुई दिखाई देती। खैर एनीवेज अब सारी चीजें खुली हैं देखिए, और जून ऑनवर्ड्स यहां पर पार्शियली जो अनलॉक हुआ है उसका इंपैक्ट, एक पॉजिटिव इंपैक्ट आपको आता हुआ दिखाई देगा MIDHANI के ऊपर भी। तो जो 2 दिसंबर को रिजल्ट्स आएंगे उनके अंदर जो फिगर्स होंगी वो इस स्टॉक को जो एग्जिस्टिंग इसके रेजिस्टेंसेस हैं उसको पार कराने में बिल्कुल ही मुझे लगता है कि सक्सेसफुल होगा ये स्टॉक अपने रेजिस्टेंस को पार करने में। तो आपको इसको देखिए टाइम देना है। अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेड में भी जा रहे हैं तो भी मैं समझता हूं कि आपको टाइम देना चाहिए, और अगर आप इसके अंदर कोई लंबी ट्रेड के बारे में सोच रहे हैं तो डेफिनेटली ये जो इसके अभी एरियाज हैं जिसके अंदर आप पोजीशंस बना सकते हैं बिल्कुल राइट एरियाज होंगे, कोई डाउट आपको नहीं रखना चाहिए इस कंपनी के अंदर जो कि एक सरकारी कंपनी है। अगर आप पूछें कि सर शॉर्ट टर्म के अंदर अगर मुझे लगाना है स्टॉप लॉस तो मैं कहां लगाऊं, तो मैं आपको बता देता हूं कि देखिए आपको पोजीशंस कब बनानी है, जब ये एक सौ पिचासी रुपए के लेवल्स को क्रॉस कर जाए, यानी कि ये जो नेकलाइन इसके अंदर आपको दिख रही है इसके ऊपर आपको यहां पर पोजीशंस बनानी है, और आपको इसके नीचे यानी कि यहां पर कहीं एक सौ अस्सी रुपए का रखना है स्टॉप लॉस। 180 रुपीस के स्टॉप लॉस के साथ 185 के अबव यानी कि एक सौ पिचासी के ऊपर निकल जाए तब आपको बाय करना है, और पहला टारगेट आपको दो सौ एक रुपए का रखना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है शॉर्ट टर्म के लिए। तो देखिए इस तरीके से आप एक शॉर्ट टर्म ट्रेड और एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग का प्लान कर सकते हैं MIDHANI के अंदर। स्टिल आपको कोई कंफ्यूजन है इस स्टॉक के अंदर तो definitely without your financial adviser आप कोई भी पैसा मार्केट में ना लगाएं किसी भी एक्टिविटी में। पहले सलाह करें, स्टडी करें, रिसर्च करें, फिर उसके बाद ही कोई भी पैसा लगाएं, क्योंकि देखिए स्टॉक मार्केट होता है जोखिम भरा और इसके अंदर हमेशा पैसा खोने का डर बना रहता है। तो पूरी तरीके से संतुष्ट होने के बाद ही किसी भी स्टॉक में, किसी भी सिक्योरिटी में पैसे लगाएं, ऐसा मेरा मानना है। मैं मिलूंगा आपसे एक नए वीडियो में नए स्टॉक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू, जय हिंद।